Hello friends, Madhvi Academy 2.0 पर आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको इस वीडियो कराने वाली हूँ class 10th के लिए physics के अंतर्गत important numerical। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और physics से 18 से 20 मार्क्स कवर होते हैं आपके ओनली sums करने से। इससे यहाँ से आपके मात्रक भी तैयार हो जाते हैं, ठीक है। तो आपको sums इग्नोर नहीं करने हैं। इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर के भी करवा दिए मैंने, वो भी कर लीजिएगा। चलिए फटाफट देख लेते हैं। ये लेसन 4 है, vidyut dhara ka chumbakiy prabhav। तो ये देखो, 1 मीटर लंबा तार, तो लंबाई को किससे लिखते हैं? एल से। तो एल बराबर हो गया 1 मीटर। अगर ये सेंटीमीटर होता तो हम 100 का इसमें डिवाइड देके इसको मीटर बना लेते, ध्यान रखना, ठीक है। कितनी धारा प्रवाहित की जाए, तो मतलब हमसे ये आई पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है? आई। विद्युत धारा मैंने आपको अच्छे से करवाया चैप्टर, उसमें भी आई बताया था ना। नेक्स्ट है 1.2 न्यूटन एम्पियर मीटर के चुंबकीय क्षेत्र के, तो जब भी ये चुंबकीय क्षेत्र बोले तो वो क्या दे रखा है? वी, ठीक है। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता को वी से लिखा जाता है, ये दे रखा है। ये इसका मात्रक, इसके 4 मात्रक होते हैं, वेबर पर मीटर स्क्वायर होता है, एक तो गॉस होता है, एक टेस्ला होता है। तो आप मात्रक से भी पहचान सकते हो कि ये क्या है, वी की वैल्यू है। उसके बाद 2.4 न्यूटन का बल, तो बल को हमेशा कैसे लिखते हैं? एफ से, फोर्स। तो ये हो गया। अब हम आई का यहाँ पे फॉर्मूला पुट कर देंगे। कैसे? देखो ये फॉर्मूला होता है F is equal to I B L sine theta. Theta यहाँ पे देखो लंबवत बोला गया, तो लंबवत हमेशा आपको थीटा क्या लेना है? 90, ठीक है। साइन में आपको 90 लेना है और समांतर में अगर होगा तो 0 लेंगे, ध्यान रखना इस बात को। कॉपी लेके बैठो, जो जो बताऊँ आप करते जाओ। साइन की बात हो अगर फॉर्मूले में तो थीटा 90 लेंगे लंबवत में, समांतर में क्या लेंगे? 0 डिग्री, ठीक है। कॉस में इसका जस्ट अपोजिट हो जाता है, वो आपको बता दूंगी, पहले इतना कर लीजिए। तो हम अगर हम आई यहाँ से निकालेंगे, आई का फॉर्मूला निकालेंगे, तो मैंने आपको बताया था कि हमेशा जो साइड में होते इसके अगल बगल में जितने वो सब नीचे चले जाते हैं। तो एफ के नीचे क्या आ जाएगा? एल बी साइन थीटा। अब हम वैल्यू पुट कर देंगे। एफ की वैल्यू 2.4 दे रखी है, एक बार फिर से लिखती हूँ रुको। एफ की वैल्यू 2.4 है, एल की क्या है 1, पॉइंट जीरो छोड़ भी सकते हो आप। वी की वैल्यू है 1.2 और थीटा हम रखेंगे साइन 90, तो साइन 90 का मान क्या होता है? 1 होता है। ये आप याद कर लेना, 90 का मान 1 होता है, 30 का 1/2 होता है और साइन 0 का 0 ही होता है, 60 का रूट थ्री बाई टू होता है। ये आपको लिख लेने हैं, मैं आपको अलग से फिर से नेक्स्ट वीडियो में आपको सब कुछ लिखवा दूंगी कितना कितना मान होता है, ठीक है। तो इसको कट कर दो, पॉइंट से पॉइंट गया, ट्वेल्व टू या ट्वेंटी फोर, ठीक है। 1 का मीन्स कुछ है नहीं, तो ऊपर आंसर हमारा 2 आ जाएगा। 2 अपॉन 1 है तो ये 2 आंसर आ गया। अगर ये 1 ऊपर आता 2 नीचे होता तब हम डिवाइड करके पॉइंट आंसर ले आते। अभी तो हमारा 1 नीचे है ना, तो कोई मीन्स ही नहीं इसका, 2 ही आंसर आ जाएगा। 2 एम्पियर, धारा का मात्रक एम्पियर होता है और धारा को मापते किससे? अमीटर से, ठीक है।
आ गया, इससे एक काट दिया, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल हो गया क्योंकि बराबर था एक एक के बाद, तो टू हो गया, डायरेक्ट आंसर हो गया टू एम्पियर। बस आपको पहचानना आना चाहिए। एक ये भी इम्पोर्टेंट है जो कितनी बार आया है, देखो ये भी सिंपल होता है। पाँच एम्पियर की धारा तो आई हो गया। दस सेंटीमीटर दूर, तो दूरी को आर से लिखेंगे, ठीक है, त्रिज्या भी होती है टेन और दूरी भी आर से लिखेंगे। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता मतलब बी हमसे पूछा गया है, ठीक है, क्या पूछा गया, बी। बी बराबर क्वेश्चन मार्क आप लगाओगे, जैसे मैं आपको करवाती थी पहले भी वैसे ही आपको अब करना है। जो गिवन है वो लिख लो, जो पूछा गया उसके आगे क्वेश्चन मार्क लगा दो, ठीक है। अब देखो ये सेंटीमीटर्स को मीटर बनाओ। मीटर बनाने के लिए आप, आप क्या करेंगे, हंड्रेड का डिवाइड देंगे और कभी भी ऐसे पॉइंट पॉइंट करके कुछ मत करो, सिंपल करो। टेन का टेन लिख दो, ये नीचे जितनी भी जीरो हैं वो ऊपर जाके माइनस में कर दो, तो ये हंड्रेड है, यहाँ पे ऊपर जाके क्या माइनस टू हो जाएगा, तो ये हो गया मीटर, ठीक है। दो जीरो है तो दो पावर कर देंगे। सपोज यहाँ पे वन थाउजेंड होता तो यहाँ पे थ्री पावर हो जाती, और किसमें होगी माइनस में, नीचे से ये ऊपर जाके किसकी हो जाएगी माइनस की, क्योंकि यहाँ पे प्लस की है, ठीक है। तो ये हमने मीटर बना लिया। जब भी आपको मीटर कभी बनाना हो इसी तरह से आप पावर लिख लेंगे, कभी भी डिवाइड डिवाइड मत करना, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला आप लिख लो, ये होता है B is equal to two into ten के power minus seven into I upon R, ठीक है। ये पावर आपको लिखनी है, फॉर्मूले में ही है। तो देखो ये लिख दिया हमने, इंटू आई की वैल्यू में क्या मिली है फाइव रख देंगे और आर की वैल्यू ये रख देंगे नीचे। तो देखो फाइव टू जा टेन, टू से ये टू कैंसिल हो गया। अब क्या ऊपर बचा टेन की पावर माइनस सेवन और नीचे बचा टेन की पावर माइनस टू, ये बचा। तो माइनस टू ऊपर जाके किसका हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा। सेवन में से टू अगर जाएगा तो टेन के पावर माइनस फाइव, माइनस का क्यों बचा, क्योंकि माइनस के सेवन ज़्यादा हैं, तो टेन के पावर माइनस फाइव आंसर आ गया। और वी का मात्रक चार मैंने आपको बताया, चाहे तो आप यहाँ पे टेस्ला लिख दो, चाहे गॉस लिख दो, चाहे वेबर पर मीटर स्क्वायर लिख दो, चाहे न्यूटन पर एम्पियर पर मीटर भी लिख दो, ठीक है। ऐसे ऐसे भी लिख सकते हैं आप। क्लियर? एक बार फिर से सुन लो, ये हमारा फॉर्मूला है। इंटू आई, आई की वैल्यू क्या रखेंगे फाइव, और आर की वैल्यू हमने ये रख दी, मीटर बनाने के लिए इसमें ये हो गया। तो फाइव टू जा टेन, टू से टू कट गया, ये माइनस का सेवन ऊपर है, ये टू है, तो ये माइनस का टू ऊपर जाके किसका प्लस का हो गया। सेवन में से टू गया तो फाइव बचेगा, और माइनस क्यों, क्योंकि माइनस की ज़्यादा है पावर, ठीक है, संख्या, तो प्लस माइनस माइनस होता है, तो इस तरीके से आपको कर लेना है। क्लियर?
एक और देख लीजिए, देखो कूलाम का आवेश, तो आवेश को हमेशा किससे लिखा जाता है, क्यू से, ठीक है, और इसका मात्रा कूलाम ये लिख दिया। उसके बाद मीटर पर सेकंड के वेग, तो वेग को हम बी से लिखते हैं, तो वी बराबर हमने ये लिख दिया। उसके बाद आप लिखेंगे चुंबकीय क्षेत्र में 60 के कोण पर, तो थीटा हमारा कितना हो गया, 60 डिग्री हो गया। उसके बाद इसने पूछा है आवेश पर लगने वाले बल, मतलब एफ हमसे पूछ रहा है, तो एफ is equal to क्या लगा देंगे, क्वेश्चन मार्क, ठीक है। आवेश को क्यों से लिखते हैं, मैंने आपको इलेक्ट्रिसिटी वाले चैप्टर में करवाया था, वेग भी बताया था, ये वी से हो गया। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता वी से, कैपिटल ये ए बी वाला भी लिखेंगे, इसमें ये वाला यू बी वाला भी लिखते हैं वेग में, ठीक है, वेलोसिटी होता है ना। एफ हमसे पूछा है तो इसमें फार्मूला पुट कर दो, 2019 में आया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, रिपीट हो सकता है। ये फार्मूला आप लिख लेना, एफ बराबर Q B B sine theta, इसमें भी साइन आता, कॉस नहीं है, ठीक है। तो बस वैल्यू पुट कर दो, क्यू का मान हमने रख दिया यहाँ से, वी का मान रख दिया ये वाला, ये वाला बी का मान रख दिया थ्री, साइन सिक्सटी, थीटा हम पहले क्या लेंगे सिक्सटी, साइन सिक्सटी की वैल्यू होती है under root three by two. Learn रख कर लो इसको, साइन की वैल्यू और कॉस को याद कर लेना, ठीक है। साइन का याद कर लो, कॉस का उल्टा हो जाता है। थर्टी होता तो हम वन बाई टू रखते, सिक्सटी तो रूट थ्री बाई टू रख दिया। अब देखो सॉल्यूशन कैसे होगा, टू से एक काटा हमने, वन पॉइंट सिक्स टाइम कट जाएगा, ये कट गया कि नहीं कट गया, टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, पॉइंट का पॉइंट रख दिया। और वन पॉइंट सिक्स का थ्री में मल्टीपल करेंगे तो सिक्सटीन थ्री जा क्या होता है, फोर्टी एट ही तो होता है, सिक्सटीन थ्री जा क्या होता है, फोर्टी एट। पॉइंट है तो हम यहाँ पे पॉइंट लगा दें एक के बाद, ठीक है, यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा, ये रख दिया। उसके बाद ये रूट थ्री जो है यहाँ पे लगा देंगे इसके साथ, और पावर माइनस का नाइनटीन, ये प्लस का सिक्स है, तो प्लस माइनस क्या होता है, माइनस होता है, तो नाइनटीन में से सिक्स जाएगा तो क्या बचेगा, थर्टीन। और चिन्ह माइनस का क्यों लगाया, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया था जिसकी पावर ज़्यादा होती है उसी का चिन्ह आता है, तो ये माइनस का नाइनटीन ज़्यादा है ना सिक्स से, तो माइनस का चिन्ह आएगा, माइनस थर्टीन। और बल का मात्रा न्यूटन होता है, चाहे एन लिख दो चाहे न्यूटन लिख दो। क्लियर, इस तरह से कर लेते हैं। एक बार फिर से देख लो, टू से हमने एक काटा, वन पॉइंट सिक्स टाइम, इसका इसमें मल्टीपल किया, ये आ गया। रूट थ्री जो यहाँ था यहाँ रख दिया हमने, आपको रूट थ्री की वैल्यू रखने की कोई ज़रूरत नहीं, ऐसे रख दो, ठीक है। नाइनटीन में से सिक्स गया तो माइनस का थर्टीन आ गया। सपोज ये दोनों पावर माइनस माइनस होती तब आप क्या करते, तब आप प्लस कर देते, माइनस माइनस प्लस कर देंगे, ठीक है, और चिन्ह माइनस का ही रहता है, ये आप याद कर लो। प्लस माइनस माइनस होता है, प्लस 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 होता है, और माइनस माइनस भी प्लस होता है, ठीक है। इस तरीके से आपको कर लेने, I hope आपको क्लियर हो गया होगा। बाकी के इसके जो मेन मेन और बचे हैं वो मैं आपको नेक्स्ट पार्ट में कराऊंगी, और नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको साइन कॉस सभी की वैल्यू बता दूंगी पूरा, किसको क्या कहते हैं, इसके मात्रक वगैरह सब करवा दूँगी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, और जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिए, और कोई भी डाउट हो तो ज़रूर पूछना। Thank you so much.